हेलो फ्रेंड्स, मैं ज्योति आपकी फ्रेंड बोल रही हूँ jyotiscreativity से। फ्रेंड्स ये देखिए, ये मेरा लिलियम का फ्लावर है, ये रीब्लूम किया है। तो मैं आपसे शेयर करूँगी कि ये कैसे asiatic lilium कैसे फिर से रीब्लूम किया है। तो वीडियो स्टार्ट करने से फ्रेंड्स पहले मैं बोलना चाहती हूँ कि जो मेरे चैनल पे अभी नए हैं तो please subscribe my channel and press the bell button, ताकि मेरे आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये लिलियम का फ्लावर है जो ब्लूमिंग कर रहा है। तो इसके लिए फ्रेंड्स मैंने बहुत कुछ एफर्ट तो नहीं डाला, बस नॉर्मल सा प्रोसीड्यूर था उसी को मैंने फॉलो किया है। ये हर बल्ब के ऊपर अलग अलग कंडीशन अप्लाई होता है। तो शुरू में जब ये मेरा asiatic lilium खिला था तो उसमें जब फर्स्ट बार ये खिलता है ठंड के मौसम में तो 5 या 6 फ्लावर एक स्टिक में होते हैं। लेकिन इस बार इस समय मई के महीने में जब ये मेरा ब्लूमिंग किया तो बर्ड्स तो 2 आए, लेकिन एक बर्ड नहीं खिला और दूसरा ये वाला बर्ड खिला। तो फ्रेंड्स इसके लिए क्या करना है, जब मेरा फर्स्ट टाइम विंटर में जब ये ब्लूम कर गए तो मैंने एज it is उसी पॉट पर asiatic lilium के स्टिक को, उसके बल्ब को वहीं रहने दिया। और जब इसका ये जो ग्रीन वाला लीफ दिख रहा है उसको मैंने ऐसे ही छोड़ दिया, बस फ्लावर का जो जितना स्पेंट फ्लावर था ऊपर से मैंने कट कर दिया। और इसका जो लीफ है वो भी काफ़ी सुंदर लगता है देखने में, तो उसका लीफ को मैंने ऐसे ही उसको छोड़ दिया और उसमें मैंने कंटेनर गार्डनिंग लग कर दी। उसमें बरबीना और मैरीगोल्ड वगैरह मैंने लगा दिया, जो मैंने बरबीना वाले वीडियो में भी आप लोगों से शेयर की थी कि मैंने इसे एज ए कंटेनर गार्डनिंग करी है। तो उसके बाद वो वैसे ही रहा और साथ में बरबीना का प्लांट भी उसमें चल रहा था। और उसके बाद फिर धीरे धीरे जब उसका लीफ पूरा सूख गया लिलियम का, तो मैंने फिर उसको कट कर दिया सूखे हुए लीफ को। जब तक वो ग्रीन था तो लीफ को मैंने कट नहीं किया, और जब उसका लीफ सूख गया लिलियम का तो मैंने पूरा नीचे से कट कर दिया और उसका बल्ब को वहीं पे रहने दिया। उसके बाद उसमें मैंने थोड़ी थोड़ी स्प्राउटिंग देखी उस बल्ब से, तो मुझे समझ में आ गया कि इसमें रीब्लूम होगा। तो फिर मैंने क्या किया कि उसको अच्छे से पूरा खाना प्रोवाइड कराया, मतलब उसमें बोन मील, बर्मी कंपोस्ट ये सब मैंने अच्छे से डाल दिया। थोड़ा DAP भी डाला, NPK भी डाला और अच्छा से मैंने उसको थोड़ा गुड़ाई चारों तरफ करके और अच्छे से खाद प्रोवाइड करा दी, उसे अच्छे से खाना प्रोवाइड करा दिया। उसके बाद वो धीरे धीरे ग्रोथ होने लगा और मौसम भी कुछ साथ दिया इस बार। तो देखिए वो आपके सामने है रिज़ल्ट, इस तरह से ये रीब्लूम किया है। तो आपके भी अगर ऐसा दिखे, ये देखिए ये एक छोटा सा नीचे में बर्ड है लेकिन वो खिला नहीं, ये ऊपर वाला बर्ड खिला है। तो इसी तरह आप लोग करिए और इन्जॉय लीजिए दोबारा रीब्लूमिंग का। कुछ लोग बोलते हैं एशियाटिक लिली में रीब्लूम होते हैं, कुछ लोग बोलते हैं रीब्लूम नहीं होते। ये देखिए पूरा खिलने के बाद ये ऐसा लग रहा है, 5 पेटल्स कितना सुंदर दिख रहा है। तो मेरा तो ये रीब्लूम किया है, मैंने इसके बल्ब को निकाल कर स्टोर नहीं किया था, मिट्टी में ही छोड़ दिया और जब उसमें स्प्राउटिंग हुआ तो मैंने खाद अच्छे से प्रोवाइड करा दिया है। और देखिए उसका रिज़ल्ट ये है कि इतना सुंदर सा रीब्लूम मिल रहा है। और बल्ब मैंने जब ये जनवरी में मेरा ब्लूमिंग हुआ था फर्स्ट टाइम, अभी 4 महीना हो गया। कोई भी बल्ब रहता है जो 4 महीने में फिर से रीब्लूम करता है बल्ब लगाने के बाद, तो इसका ब्लूमिंग ख़त्म हुए 4 महीना हुआ। उसके बाद मैंने इसको अच्छे से खाना वाना दे के खाद प्रोवाइड किया तो रीब्लूम किया। तो इस तरह से गर्मी के मौसम में फिर से लिलियम देखने को मिला तो काफ़ी खुशी मिली, मुझे बहुत अच्छा लगा। इतना खुशी मिलता है फ्रेंड्स कि मैं आपको <laughs> कैसे बयां करूं, बहुत खुशी लगता है। और भले एक ही खिला हो लेकिन फिर से देखने को तो मिला। और ये देखिए कुछ मेरे विंटर फ्लावर अभी भी चल रहे हैं समर गार्डन में। डॉग फ्लावर देखिए, पीछे बरबीना देखें कितना अच्छा से हो रहा है। डॉग फ्लावर अभी भी बहुत अच्छे से हो रहा है ब्लूमिंग, बहुत सुंदर लगता है। और कुछ कुछ में ब्लूमिंग, ये डाइंथस है, डाइंथस तो बाइनल प्लांट है तो इनमें रह रह के होते रहता है ब्लूमिंग। तो और नेस्टेशियम का ये तो यूफोर्बिया मिली का प्लांट है और इधर रेन लिली है। और ये नेस्टेशियम का देखिए मैंने फ्लावरिंग नहीं हो रहा है फिर भी रखी हुई है। और मैरीगोल्ड देखिए कितना अच्छा ग्रीन है, ये रजनीगंधा। और ये पिटूनिया देखिए अभी भी कितने अच्छे से ब्लूमिंग कर रहे हैं। मेरे उधर भी कुछ पॉट्स पिटूनियास के रखे हुए हैं, उनमें भी ब्लूमिंग हो रही है, अच्छे से हो रही है, अच्छा लगता है समर में भी पिटूनिया देखने को मिल जाए तो। और ये जीनिया है, ये तो समर का ही फ्लावर है, तो ये भी अच्छे से ब्लूम्स हो रहे हैं।
आपके गार्डन को ये एक अच्छा लुक देता है, समर में वाइब्रेंट कलर ऐड करता है आपके गार्डन को, तो ये भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। और ये मेरा देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और ये जलबेरा है, देखिए मैरीगोल्ड अभी भी ब्लूमिंग पे है, साइज छोटा हो गया है लेकिन स्टिल ब्लूमिंग्स। ये हॉलीहॉक है और ये कॉस्मॉस और ये देखिए सनफ्लावर्स। ओके फ्रेंड्स, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Take care friends, bye bye, happy gardening.